हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आपात कालिन सेवा में उप्योग आने वाले 300 ऑक्सिजन सिलेंडर वर 300 ऑक्सिजन रेगूलेटर रूमा देवी ने बताया कि इस मैने के पहले सप्ता में मुख्य चिकित्सा वस्वास्त विभाग कारालय द्वारा उक्त सामगरी की मांग संस्था से की गई थी जिस पर ततकाल सैयोग जुटाते हुए गिफ इंडिया वा भामाशाओं की सैयोग से उच्च गुनवत्ता की सामगरी प्राप्त कर विभाग को सौपी गई एक करोड पचास लाग के लगभग की लागत सामगरी भे इस अफसर पर रूमा देवी ने बताया कि लगभग स्वास्त विभाग को सुपूत रखी जाएंगी इस अफसर पर मौजूद बार्ड में जिला कलेक्टर लोगबंदु यादव ने अलप समय में उपकरण उपलब्द करवाने पर आभार विर्त कर खौसला अफजाई की ग्रामिन विकास इवं चेतना जंस्ता के सच्चिफ विक्रम सिंग ने बताया कि इससे पहले पिछले सब्ता 25 लाग के लागत के जीवन रक्षक इंजेक्शन वो ऑक्सिजन मशीन ने स्वास्त विभाग को उपलब करवाई जा चुकी है उन्होंने बताया कि इसी तरह कोरोना की पिछली लहर के समय में 50 लाग से अधिक का राह इस दौरान जिला कलेक्टर लोग बंदु यादव जिला मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्त अधिकारी डॉक्टर सत्ता राम जिला श्रम मस्दूर निरिक्षक मूला राम जाखर मूल सेंग दल गठन शाका कलेक्टरेट संस्था सचे विक्रम सिंग चौधरी रूमा देव परियोच्ण समन्व्यक नैंसी सिंगला धनेश्वरी देवी संस्था के स्वयम सेवक हीरा राम सारन धुंबली गनेश बोसिया महाबार गौरफ सुरेश गुदारा पनावडा मास्टर टीकु राम करेला वागा राम अजे चौधरी रुपेश कुमार सेह जिला प्रशासन स्वास्थ विभाग के अधिकारी उपस्त रहे जाक्रुक टेवी के संवादाता से बात करते वी रुमा देवी हस्त शिल्प डिजाइनर वा अध्यक्ष ग्रामेट विकास चेता संस्था बाड में इन्हों नहीं कहा मेरा नाम भूमा देवी है रूड में चेक्ष और पहले भी हमने चौनश्टेंटर और इंजक्षन भेट कीए हैं और यह गिव इंडिया के सयोग से हो रहा है तो इसलिए गिव इंडिया को भी बहुत बहुत आभार और हमारी टीम तादीन मेनक करी एक उनका भी बहुत लो जागरुक टेवी की बार्ड में से ठाकर राम एकवाल के रिपोर्ट